वेलकम तो माई चैनल आस साक्यत वर्मा तो आप लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत ही मज़े से अपने पढ़ाई को कंटिन्यू कर रहे होंगे ठीके तो इस इंटर्व्यू सेशन सीरीज में आप लोग को जो भी एडवांटेज हो रहा है आप डेफिनेटली उसको कमे मिलते जाएगा और आप कोई भी सेशन मिस नहीं करोगे और आपका कोई भी कोश्चन मिस नहीं होगा जो इंटर्व्यू में या थिवरी में आपसे पूछा जा सकता है ठीके तो यह जो इंटर्व्यू सेशन है यह बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है विकॉस यह एक पहला क्वेश्चेश्च फास्ट एलेक्रोनिक डिवाइसेश्च सेकेंड नेटवर्क अनलिस तर्ड डिजिटल इलेक्रोनिक्स और फॉर्द कंट्रोल सिस्टम तो आप देख रहे हो कि कोई बहुत ज्यादा कोई सब्जेक्ट नहीं बोल लगया है इलेट्रोनिक डिवाइ तो आपको बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है कि कंट्रोल सिस्टम का प्रैक्टिकल ही बहुत ज्यादा यूज है ठीक है और तो डिजिटल एलेट्रोनिक्स लॉजिक सारी चीजे लॉजिक बेस्ट है वह भी इंपॉर्टेंट हो जाता है तो देखते एलेट orutch possible sojourn kakar condition and define the line and load regulation of the Zennaz diode what is the application of mosfet what is the Cmos Cross the circuit diagram what are the supply range in the PMOS in the PMOS to be given for the CMOS circuit ठीक है and draw the output characteristics of MOSFET and JFET and what is the ideal characteristics of OPAM what is CMRR and what is the ideal characteristics and also expression of CMRR ये भी था ठीक है तो draw the circuit diagram of the differential amplifier using OPAM for the input impedance of OPAM should be infinite which circuit to be used and अब आते हैं डिजिटर सर्किट पे तो डिजिटर सर्किट में वाट इस दा मल्टिप्लेक्सर एंकोडर वाट इस दिफ्रेंस बिट्विन देम हो दू यू डिजाइन frequency divider using mod 5 वाट इस दा फास्टेस्ट लॉजिक फैमली एंड वाई एंड आइसी चिप बेजड एक कोश्चन था आइसी चिप बस लिखें हम लोग क्योंकि आइसी चिप से रिलेटेट कोई कोश्चन पूछा गया था जो कि exactly recall नहीं कर पाए हैं ठीक है अब यही है अब कर सकता है आप से रूट लोकर से पूछा जाएगा रायोच हर्विट से पूछा जाए यहां हो सकता है बट क्या है इंप बसकता है इंप इंप क्या है प्ते गंटोर सिस्टम में आपको controller और compensator कितना है strong है क्योंकि वही से practically चीज़े generate होती है तो वो पार्ट आपका important होना जरूरी है अगर आप control system अपना favorite subject बोल रहे हो ठीक है बाकी सब चीज़े gate के हर student का जो त्यारी कर रहा होता है उसका अच्छा ही होता है लेकिन जो part weak होता है control system में वो होता है controller and compensator औ ठीक है question तो फिर भी हम बना लोगे वर्ट उसका practical application वह important है और इसे लिए अगर आप control system बोल लोगे तो बस इस चीज का ध्यान रखना बाकी आप कर लोगे मुझे यकीन है ठीक है so draw the frequency response of servo mechanism system जैसा मैं आपको बोला कि वह वाला part आपका important है mechanical modeling ठीक है mathematical modeling यह सब चीजें important है ठीक तो अगर आप इन सब चीजों को बहुत अच्छे से prepare कर चुके हो तो इन सभी का answer properly notebook में लिखो और अगर आप इस्ट्राइब के questions के और answers भी चाते हैं तो आप में साथ जुड़ जाओ unacademy plus में जहां पर आपको मिलता है iconic subscription और plus subscription और live classes etc आप इसके screenshot ले सकते हैं और देख सकते हैं कि what are the different features of the unacademy plus and iconic so thank you for watching this video don't forget to subscribe and comment what you are feeling with this series thank you